नमस्कार दोस्तो इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जिनफे XT टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, जिनफे XT टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और जिनफे XT टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि जिनफे XT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि शरीर में खून की कमी होने पर क्या-क्या लक्षन हो सकते हैं, जिनफे XT टैबलेट का उपयोग शरीर में Iron Deficiency Anemia होने पर किया जाता है, यान जिनफे XT टैबलेट का उपयोग किया जाता है, जिनफे XT टैबलेट शरीर में खून की कमी को दूर करने में मदद करती है, शरीर में खून की कमी को मेडिकल भाषा में एनीमिया भी कहते हैं, प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर जिन जिनफे XT टैबलेट को लेने की सला दे सकता है, प्रेगनेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान आइरन और फॉलिक एसिड की अधिक आवशक्ता होती है, प्रेगनेंसी के दौरान अगर कोई महिला पर्याप मात्रा में आइरन का सेवन नहीं करती है, तो या विटामिन B12 की कमी होने पर भी खून की कमी हो सकती है। फॉलिक एसिड शरीर में कार्बोहाइडरेट को ग्लुकोज में बदलने का काम करता है, जिसकी वजह से शरीर को एनरजी मिलती है। फ्रेगनेंट महिलाओं में बच्चे के विकास के लिए भी फॉलिक एसिड बहुत ही जरूरी होता है। विटामिन B12 शरीर की नसों और ब्लड सेल्स को स्वस्त रखने के लिए बहुत ही जरूरी होता है। इसके अलावा शरीर में विटामिन B12 की कमी होने पर शरीर की नसों में दर्द वा शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी वठकान रहने की समस्या हो सकती है। जिन्फे XT टेबलेट के अंदर जिंक भी मौजूद होता है। जिंक शरीर के इम्यून सिस्टम को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। जिन्फे XT टेबलेट का सेवन महिलाएं वो पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की शरीर में खून की कमी होने पर क्या-क्या लक्षन हो सकते हैं। शरीर में खून की कमी होने पर शरीर में बहुत ज्यादा थकान होना, शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी होना, तवचा और आंखों में पीलापन होना, उठते या बैठते समय चक्कर आना, हाथों वपैरों का ठंडा होना, सिरदर्द रहना, छाती में दर्द होना, लक्षन शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा मिट्टी या कागस खाने की इच्छा होना आदी लक्षन भी शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। यदि कोई छोटा बच्चा ज्यादा मिट्टी खाता है, तो ये लक्षन शरीर में आईरन की कम पर भी हो सकते हैं। शुरुआत में ज्यादातर व्यक्तियों में खून की कमी होने पर कोई लक्षन नहीं होते हैं। लेकिन जब शरीर में एनीमिया की गंभीरता बढ़ती जाती हैं। वैसे वैसे एनीमिया के लक्षन भी बढ़ते जाते हैं। इसलिए शरीर में खून की कम को पूरा करने के लिए और शरीर में कमजोरी को दूर करने के लिए डॉक्टर जिन फे XT टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में जिन फे XT टैबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। आजमी या सीने में जलन होना और पेट में दर्द हो सकता है। आम तोर पर ये साइड इफेक्ट्स अस्थाई होते हैं। और जैसे जैसे आपका शरीर जिन फे XT टैबलेट के साथ तालमेल बनाता है। वैसे वैसे ये साइड इफेक्ट्स भी कम हो जाते हैं। यदि इन में से कोई भी साइड इफेक्ट्स लगातार बना रहता है या ज्यादा होता है। तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। जिन फे XT टैबलेट की वज़ा से तटी का रंग ब्लैक हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की जिन फे XT टैबलेट को कैसे लेना रेक्टेमेंड होता है। जिन्फे XT टैबलेट को लेने के बाद कम से कम 20 मिनिट तक आपको लेटना या सोना नहीं चाहिए। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर जिन्फे XT टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। ज्यादातर प्रेग्नन्ट महिलाओं को डॉक्टर जिन्फे XT टैबलेट को प्रेग्ननसी के पहले 12 सबता यानि प्रेग्ननसी के पहले 3 महीने पूरे होने के बाद ही जिन्फे XT टैबलेट को शुरू करने की सलाह देते हैं। क्योंकि प्रेगनन्सी के पहले तीन महिने के अंदर प्रेगनन्ट महिलाओं को उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या मुंग का स्वाद खराब होना आधी समस्याएं अधिक होती है। इसलिए प्रेगनंट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगनंसी का चौथा महिना शुरू होने के बाद ही जिन्फे XT टैबलेट को शुरू करने की सला देते हैं। लेकिन यदि किसी प्रेगनंट महिला को एनीमिया की गंभीरता ज्यादा है, तो डॉक्टर प्रेगनंट महिलाओं को प्रेगनंसी की शुरूात से भी जिन्फे XT टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। जिन्फे XT टैबलेट की डोज, उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको जिन्फे XT टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि जिन्फे XT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डॉक्टर जिन्फे XT टैबलेट के साथ विटामिन सी की टैबलेट या विटामिन सी से भरपूर खादय पदार्थों जैसे टमाटर, आवला, संतरा, स्ट्रॉबेरी, अंगूर, अमरूद और कीवी आधी को खाने की सला दे सकता है। क्योंकि विटामिन सी शरीर में आईरन के अवशोशन को बढ़ावा देता है, जिसकी वजह से जिन्फे XT टैबलेट की प्रभावशीलता बढ़ जाती है। क्योंकि शरीर में एनीमिया होने के अन्यकारण भी हो सकते हैं, जैसे शरीर में हीमोलिटिक एनीमिया होना, अप्लास्टिक एनीमिया होना और साइड्रोब्लास्टिक एनीमिया होना, अगर आपके शरीर में खून की कमी किसी अन्यकारण की वजह से हैं और आप शरीर में ख शरीर में आइरन की ओवर्डोज लिवर, हार्ट, ब्रेन और शरीर के अन्य ओगन्स को नुकसान पहुचा सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक जिनफे XT टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। जिनफे XT टैबलेट के साथ पेट में गैस व एसिडिटी कम करने वाली एंटासिट दवाईयान, कैल्शियम सप्लिमेंट्स, टेट्रसाइक्लिन एंटिबायोटिक्स, पेनिसिलिन एंटिबायोटिक्स, थाइरोईड की टैबलेट और पारकिंसन्स डिजीज में उप्योग हो जिनफे XT टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है, क्योकि इन दवाओं के साथ जिनफे XT टैबलेट को लेने से दवाईया आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकती है, जिसकी वजह से दवा की प्रभावशीलता कम हो सकती है, या साइड इफेक्स होने का अभी जोखिम अधिक हो सकता है। अगर आप इन में से कोई भी दवा लेते हैं, तो आपको जिनफे XT टैबलेट और इन दवाओं में कम से कम दो से लेकर तीन घंटे का ग्याप रखना चाहिए। गुड और मुंगफली आधी का सेवन परियाप्त मातरा में करना चाहिए, क्योंकि इन में आईरन भरपूर मातरा में पाया जाता है। और इनका नियमित रूप से सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करता है। और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया, तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका जिन्फे XT टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.